अस्सलाम वालेकुम गाइस, मैं हूं आपका दोस्त शेख शफाक और स्वागत है आपको अपनी यूट्यूब चैनल JKJobAlerts में एक नए अपडेट के साथ। अगर आप JKJobAlerts YouTube channel पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे प्रेस करना ताकि J&K का जो भी अपडेट है वो आप मिस नहीं कर पाएंगे। तो सबसे पहले आपको मैं बताऊं कि आज का जो वीडियो है बहुत ही स्पेशल होने वाला है खास आपके लिए, क्योंकि आज के वीडियो में हम सीखेंगे कि क्लास फोर्थ एप्लीकेशन फॉर्म को अपने ही स्मार्टफोन में फिलअप कैसे करना है और सबमिट कैसे करना है, तो वो हम इस वीडियो में देखेंगे। तो आपको क्या करना है, इस वीडियो को एंड तक देखना है, तभी आपको पता चलेगा कि आपको कैसे फिलअप करना है और सबमिट करना है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको अपने स्मार्टफोन में क्रोम ब्राउज़र ओपन करना पड़ेगा। तो जब आप इसको ओपन करोगे तो आप ये, आपको सर्च बार में जाना है और सर्च बार में आपको टाइप करना है JKSSB dot N I C dot in. इसको टाइप करने के बाद इसको सर्च करना है। तो यह जब इसको आप सर्च करोगे तो आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको तीन डॉट्स मिल रहे हैं तो इन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इसको थोड़ा सा ऊपर करना है और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा डेस्कटॉप साइट, इस पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इसका जो डेस्कटॉप मोड है वो एक्टिवेट हो जाएगा। तो सबसे पहले इसको ऊपर करना है थोड़ा सा। यहाँ पे आपको लेफ्ट साइड के नीचे में आपको देखना है online application link for class four, तो इस पर क्लिक करना है। इस पर हम क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद ही एक और पेज आपके पास आएगा। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन और कैंडिडेट लॉगिन। अगर आपके पास लॉगिन आईडी है तो आपको लॉगिन आईडी पे ही क्लिक करना है, अगर नहीं है तो अगर आप फ्रेशर है तो आप कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करके नई आईडी बना सकते हैं। तो हम फ्रेशर है तो हमने कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन पे क्लिक किया और इसको थोड़ा सा ऊपर करना है। यहाँ पे आपको एक फॉर्म मिलेगा, इसको यहाँ पे फिलअप करना है। इसको हम फिलअप करते हैं। फर्स्ट नेम, इसके बाद मिडल नेम और फाइनली यहाँ पे आपका जो लास्ट नेम है वो यहाँ पे एंटर करना। तो ये हमने यहाँ पे अपना नाम एंटर किया। इसके बाद आपको क्या करना है, मेल फीमेल ट्रांसजेंडर जो भी है वो यहाँ पे आप इस पर टिक करना। टिक करने के बाद आपका जो ईमेल एड्रेस है, रजिस्टर्ड ईमेल एड्रेस होना चाहिए, वो आप यहाँ पे एंटर करना। ईमेल एड्रेस एंटर करने के बाद आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर एंटर करना है। उसके बाद यहाँ पे नीचे पासवर्ड और इसके बाद आपको पासवर्ड कंफर्म करना होगा। पासवर्ड कंफर्म करने के बाद आपको यहाँ पे रजिस्टर पे क्लिक करना है। तो रजिस्टर पे हमने क्लिक किया तो देखेंगे थोड़ी सी प्रोसेसिंग यहाँ पे हो रही है। इसके बाद आपके पास ऐसा एक पेज आएगा और तो उसके बाद आपके पास ओटीपी आ सकता है आपके मोबाइल नंबर पे। अगर आए तो इसको आप एंटर करके इसको कंटिन्यू करना, सबमिट करना। अगर नहीं आए तो आपके पास ऐसा एक पेज डायरेक्टली आएगा और आपको अप्लाई now पे क्लिक करना है। अप्लाई now पे क्लिक करने के बाद आपके पास ऐसा एक इंटरफेस आएगा और आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको अपनी पर्सनल डिटेल्स को एंटर करना है। सबसे पहले यहाँ पे मिस्टर मिसेस जो भी है वो आप यहाँ पे सिलेक्ट करना। इसके बाद आपका नाम वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे शो हो जाए। इसके बाद आपके फादर का नाम, फादर का नाम एंटर करने के बाद आपके मदर का नाम यहाँ पे आप एंटर करना। और उसके बाद आपको अपना डीओबी जो भी है वो यहाँ पे आप सिलेक्ट कर सकते हैं। आपको यहाँ पे 2010 लिखा हुआ है, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको ईयर सिलेक्ट करना है। ईयर सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे मंथ सिलेक्ट करना है और मंथ सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको जो भी डे है इस पर क्लिक करना है। तो उसके बाद सेट पे क्लिक करना है, तो ये आपका डीओबी हो गया है। उसके बाद आपको वेदर मैरिड, अगर आप मैरिड है तो आपको यस पे क्लिक करना है, अदरवाइज़ आपको नो पे ही क्लिक करना है। तो मैं नो पे क्लिक करता हूँ। उसके बाद उन्होंने यहाँ पे दिया हुआ है कि आप जम्मू एंड कश्मीर के डोमिसाइल है या नहीं। अगर है तो आपको यहाँ पे यस करना है, अदरवाइज़ नो। जाहिर सी बात है कि आप जे एंड के से बिलोंग करते हैं तो जे एंड के के ही डोमिसाइल है। उसके बाद आपका डिवीजन जम्मू है या कश्मीर, वो आप यहाँ पे सिलेक्ट करना। उसके बाद आपका डिस्ट्रिक्ट, वो भी आप यहाँ पे सिलेक्ट करना। डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल रहा है कि उसके बाद यहाँ पे उन्होंने ये भी मेंशन किया हुआ है कि आपको डोमिसाइल इश्यू हुई है या नहीं। अगर आपको इश्यू हुई है तो आपको यहाँ पे यस सिलेक्ट करना है। तो उसके बाद आपका domicile certificate number, date of issue, issuing authority और आपका डिस्ट्रिक्ट जो भी है वो पूरी डिटेल्स आपको यहाँ पे तहसील के साथ आपको यहाँ पे मेंशन करना पड़ेगा। अगर आपने आपको अभी तक इशू नहीं हुई है तो आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे नो करना है। तो यहाँ पे शो हो रहा है कि आपको डोमिसाइल सर्टिफिकेट की ज़रूरत पड़ेगी जब आपकी सिलेक्शन हो जाएगी और आपकी जो जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो जाएगी, तो इस टाइम आपको इसकी नीड पड़ सकती है डोमिसाइल की। जब आप ये ऑप्शन पूरे कंप्लीटली फिल करोगे तो इसके बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है और आपके पास एक और ऐसा पेज आएगा। तो यहाँ पे आपको अपना कॉरस्पॉन्डेंस एड्रेस जो भी है वो आप यहाँ पे एंटर करना। सबसे पहले आपका हाउस नंबर, जो आपका हाउस नंबर होगा वो आप यहाँ पे एंटर करना। उसके बाद लोकेलिटी वो भी आप यहाँ पे एंटर करना और आपका विलेज, आपके विलेज का नाम वो आप यहाँ पे एंटर करना। उसके बाद आपका कौन सा डिवीज़न आता है, जम्मू है या कश्मीर, तो वो यहाँ पे आप सिलेक्ट करना है आपका डिवीज़न कौन है। उसके बाद आपका डिस्ट्रिक्ट वो यहाँ पे आप सिलेक्ट करना। डिस्ट्रिक्ट के बाद आपका तहसील और ब्लॉक वो दोनों यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है। उसके बाद ब्लॉक, तो ये हमने सिलेक्ट किया। उसके बाद आपका जो पंचायत है वो भी आप यहाँ पे फिलअप करना, एंटर करना।
और लास्ट में जो आपका पिन कोड है, आपके डिस्ट्रिक्ट का पिन कोड है, वो आप यहाँ पे एंटर करना। तो पूरी डिटेल्स यहाँ पे फिलअप करने के बाद आपको क्या करना है, आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक किया हमने तो और एक पेज यहाँ पे ओपन हो गया और आपको फिर से यही डिटेल्स आपको यहाँ पे भी एंटर करनी है। परमानेंट एड्रेस, कॉरस्पॉन्डेंस एड्रेस हमने फिलअप किया और उसके बाद परमानेंट एड्रेस जो आपका होगा वो यहाँ पे आप एंटर करना। तो परमानेंट एड्रेस पे पूरी डिटेल्स एंटर करने के बाद आपको फिर से सेव एंड कंटिन्यू पे एक बार क्लिक करना है। तो इस पर हम क्लिक करते हैं। उस पर क्लिक करने के बाद आपके पास एक ऐसा पेज आएगा। सबसे पहले आपको यहाँ पे कैटेगरी आपको चूज़ करनी है, जो आपकी कैटेगरी होगी O M, R B A, S C, S T, E W S, P S P, O S C, जो भी आपकी कैटेगरी होगी वो आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद अगर आप कैजुअल लेबर है तो यहाँ पे आपको टिक करनी है। अगर आपकी फैमिली कोई भी गवर्नमेंट एम्प्लॉय नहीं है तो यहाँ पे आपको टिक करनी है। उसके बाद widow, divorce women, judicially separated women या ऑर्फन गर्ल अगर कोई है तो आपको यहाँ पे टिक करना होगा। अगर आप इन कैटेगरीज में आते हैं तो आपको यहाँ पे टिक करना है, अदरवाइज़ आपको ये बॉक्स खाली छोड़ना है। उसके बाद are you specially abled person, अगर आप है तो यस करना, अदरवाइज़ आपको यहाँ पे नो करना है। Are you an employee of J and K government, अगर है तो यस, अगर नहीं तो यहाँ पे नो करना है। Are you an ex serviceman, अगर आप है तो यस करना है, नहीं तो नो ही करना है यहाँ पे। उसके बाद आपको फिर से सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद फिर से एक और पेज यहाँ पे आपके सामने शो हो रहा है, pending criminal processing if any. अगर आपका कोई क्रिमिनल केस है तो आपको यहाँ पे यस करना है, आप यस नहीं करना, आप नो ही रखना। अगर यस किया तो आपका फॉर्म सबमिट नहीं होगा। उसके बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको क्वालिफिकेशन डिटेल्स एंटर करनी पड़ेगी। सबसे पहले वेदर ट्वेल्थ क्वालिफाइड, अगर आपने ट्वेल्थ ही पास किया तो आपको यस करना है, अदरवाइज़ आपको यहाँ पे नो ही करना है। तो मैं यस पे क्लिक करता हूँ। उसके बाद जो आपका बोर्ड होगा इस पर क्लिक करना है। अगर जेके बोर्ड है तो जेके बोर्ड पे ही टिक करना है। C B S E, I C S E, N O S, other जो भी बोर्ड होगा आपको इस पर टिक करना है। इसके बाद S S C matric percentage, matric में जो आपकी परसेंटेज है वो यहाँ पे आप मेंशन करना है। उसके बाद जो मैट्रिक का जो डेट है, जब आपका टेंथ रिजल्ट आया और वो कौन सा डेट था वो आपको यहाँ पे मेंशन करना है। ये हमने डेट यहाँ पे मेंशन किया। उसके बाद आपका ट्वेल्थ बोर्ड, जैसे आपने टेंथ बोर्ड यहाँ पे सिलेक्ट किया वैसे ही ट्वेल्थ का भी बोर्ड आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है। उसके बाद ट्वेल्थ में जो परसेंटेज है वो भी आप यहाँ पे मेंशन करना।
और उसके बाद ट्वेल्थ का जो डेट, जब ट्वेल्थ का रिज़ल्ट आया उस टाइम कौन सा डेट था वो आपको यहाँ पे मेंशन करना है। तो ये मैंने यहाँ पे ट्वेल्थ के रिज़ल्ट का डेट भी मेंशन किया। उसके बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे फिर से एक बार क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपके पास यहाँ पे बता रहा है कि जो आपकी क्वालिफिकेशन है क्या वो अकॉर्डिंग टू नोटिफिकेशन है, आपको यहाँ पे यस करना है। उसके बाद do you have qualified about ten plus two, यहाँ पे आपको नो करना है। अगर आपने यस किया तो आपका जो फॉर्म है वो सबमिट नहीं होगा। उसके बाद आपको एग्जामिनेशन सेंटर चूज़ करना होगा। तो अगर आप कश्मीर में रखना चाहते हैं या फिर जम्मू में रखना चाहते हैं, जो आपकी मर्ज़ी आप वो रख सकते हैं। उसके बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे एक बार फिर से क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको एक डिक्लेरेशन फॉर्म मिलता है, इसको यहाँ पे एग्री करना है। आप इसको पढ़ भी सकते हैं अपने हिसाब से रीड करना अगर आप चाहे तो। इसके बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको अपना फ़ोटो और आपका सिग्नेचर यहाँ पे अपलोड करना पड़ेगा, लेकिन आपका जो फ़ोटो और सिग्नेचर वो लेस देन वन एम बी होना चाहिए, तभी वो यहाँ पे अपलोड हो सकेगा, अदरवाइज़ वो अपलोड नहीं होगा। आपको क्या करना है, आप अपनी इमेज कंप्रेस कर सकते हैं किसी भी एप्लीकेशन के थ्रू या ऑनलाइन भी आप कर सकते हैं। अगर आपको फिर भी नहीं आएगा तो आप हमें कमेंट करना, हम इसके लिए भी आपको एक वीडियो प्रोवाइड करेंगे। तो इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको फ़ोटोग्राफ सिलेक्ट करना है सबसे पहले। तो हम यहाँ पे फ़ोटोग्राफ अपलोड करते हैं। ये हमने फ़ोटोग्राफ अपलोड किया, उसके बाद हम यहाँ पे सिग्नेचर भी अपलोड करेंगे। तो ये हमने सिग्नेचर भी अपलोड किए। उसके बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे फिर से एक बार क्लिक करना है। तो उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं आपका एप्लीकेशन फॉर्म है और यहाँ पे नीचे आप देखो तो यहाँ पे आपका फ़ोटो और आपका सिग्नेचर दोनों अपलोड हो चुके हैं। इसके बाद आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे check eligibility and continue to fee payment पे क्लिक करना है। ये आपका फाइनल स्टेप है। यहाँ पे आपको आपका जो फीस है वो यहाँ पे पेमेंट करना है। यहाँ पे दो ऑप्शंस मिलते हैं आपको, जेके बैंक और एच डी एफ सी, जो आपकी मर्ज़ी आप इससे पेमेंट कर सकते हैं। इस पे इसके बाद कंटिन्यू टू पे पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको पेमेंट करना है। फीस का जो अमाउंट है वो थ्री फिफ्टी है, थ्री फिफ्टी आपको पे करना पड़ेगा।
आप यहाँ पे credit card, debit card, debit card, ATM या इंटरनेट बैंकिंग यूज़ करके पेमेंट कर सकते हैं। अगर आप क्रेडिट कार्ड के थ्रू पेमेंट करना चाहते हैं, जो यहाँ पे पहला वाला ऑप्शन है, तो आपको ये फॉर्म फिलअप करना पड़ेगा। इसके बाद आपको मेक पेमेंट पे क्लिक करना है और आपका पेमेंट हो जाएगा और इसके साथ आपका फाइनल सबमिशन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, आप इस फॉर्म को प्रिंट आउट कर सकते हैं। तो, तो ये था प्रोसीजर क्लास फोर्थ फॉर्म को फिलअप करने के लिए और सबमिट कैसे करना है वो मैंने आपको इस वीडियो में बताया। तो I hope आपको ये वीडियो बहुत ही पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो जल्दी से एक लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से एक सब्सक्राइब करना। अब हमारी मुलाकात एक नई वीडियो में होगी, तब तक के लिए टेक केयर, बाय, अल्लाह हाफिज़।